नमस्ते। हमने कहा था कि हम बहुत शीघ्र ही मिलेंगे और आज हम आपके सामने प्रस्तुत हैं। तो जैसे बाबा जी से कनेक्ट होने का या बाबा जी के संदेश को पहचानने की जो बात हुई थी, तो आज उसका एक छोटा सा क्लू हम आपको देते हैं या बताते हैं कैसे। हम लोगों के लिए तो चाहे वो हमारे लिए हो, चाहे डॉक्टर जी के लिए हो, या बाबा जी से जो भी जुड़े हुए हैं उनके लिए हो, तो वो हम लोग सब तो केवल बाबा जी को ही रेफ़र करते हैं। वो हमारे आत्मीय Guru हैं, वो हमारे लिए सब कुछ हैं। तो बाबा जी से कनेक्ट होने के लिए हम ब्रह्म मुहूर्त का चयन करते हैं। अब आप लोग के मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि आखिर ब्रह्म मुहूर्त में क्या स्पेशल है, तो अब उसके लिए हम लोगों को एक फिर एक नया वीडियो ही डालना पड़ेगा। लेकिन अब फ़िलहाल के लिए हम लोग ब्रह्म मुहूर्त का चूज़ करते हैं, ब्रह्म मुहूर्त का चयन करते हैं। तो ये ब्रह्म मुहूर्त को कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसकी गणना कैसे की जाती है, वो ऐसा है। सूर्योदय के छियानवे मिनट पहले, अर्थात छियानवे मिनट पहले, और ब्रह्म मुहूर्त केवल अड़तालीस मिनट रहता है, अर्थात छियानवे मिनट के पहले और अड़तालीस मिनट तक रहता है, तो सूर्योदय के अड़तालीस मिनट के पहले। ये है ब्रह्म मुहूर्त की गणना। अब जैसे आप कहेंगे आपकी जगह पर जैसे छः बजे सूर्योदय होता है, तो आप ले सकते हैं कि चार चौबीस को ब्रह्म मुहूर्त शुरू होगा और पाँच बारह को ख़त्म होगा। अब हम सही रूप से ये कहें कि कोई ज़रूरत नहीं है आपको मिनट मिनट और मिनट टू मिनट या सेकंड टू सेकंड जाने की। आप साढ़े चार से लीजिए, साढ़े चार से सवा पाँच तक का जो समय है वो ब्रह्म मुहूर्त है, बस आप इसे लीजिए। अब आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना है। <laughs> वैसे तो अस्सी से नब्बे प्रतिशत लोगों को साढ़े चार बजे चार बजे उठना बहुत मुश्किल ही है। हम बताते हैं कैसे, बहुत सरल है, लेकिन फिर भी पहले दिन उठने के लिए सबको मुश्किल होता है, तो स्वाभाविक है कि आपको भी मुश्किल होगा। एक बात याद रखिए कि पंद्रह मिनट का जो मेडिटेशन है वो आपको एक घंटे की नींद देता है।
और एक घंटे का मेडिटेशन आपको चार घंटे की नींद देता है। अब आप ये कहेंगे कि हम चार बजे उठ रहे हैं, हम थक जाएंगे, हम पूरा दिन हमें काम करना है, हम कैसे करेंगे? तो उसकी कोई चिंता नहीं है। जैसे हमने आपको बताया अभी कि आपका एक घंटे का जो मेडिटेशन है वो आपको चार घंटे की नींद देता है। सच है ये कि आप एक दिन उठकर देखिए, मेडिटेशन करके देखिए, आप पूरे दिन बहुत ही उत्साहित रहेंगे, आपके शरीर में ऊर्जा भरी रहेगी, एनर्जी भरी रहेगी। जैसे बोलते हैं ना, हमारे पी एम भी सोलह घंटे काम करते हैं, तो उनका भी राज यही है। जो लोग मेडिटेशन करते हैं उनको पूरी तरह से, जो सुबह उठते हैं वो अपने शरीर में पूरी तरह से ऊर्जा भरे रहते हैं, तो उन्हें कोई थकावट महसूस नहीं होती। तो अब हम चलते हैं ब्रह्म मुहूर्त में उठने की बात। तो चार बजे चार बजे आप उठिए। जब आप उठने के लिए या तो आप अलार्म रखिए या फिर आपकी जो मोबाइल है उसमें आप अलार्म रखिए और चार बजे आंखें खोलने के पहले दाहिने ओर मुड़िए, धीरे से उठिए, उठकर थोड़ी देर बैठिए। जहाँ उठे हैं खाट पर उसी जगह पर पैर नीचे करके थोड़ा देर बैठिए। हाँ, आपको नींद ज़रूर आती रहेगी, आप में नींद में ही रहेंगे, फिर भी थोड़ी देर बैठिए और उठकर मुंह पर, मुंह के अंदर पानी डालकर खुला कीजिए, चेहरे को साफ कीजिए पानी से, आंखों में पानी डालिए। ये सब में आपको कुछ दो तीन मिनट लगेंगे। उसके पश्चात आप तीन घूंट पानी पीजिए। तीन घूंट पानी पीने के समय अगर आप काफ़ी धार्मिक हैं तो पहला घूंट ओम अच्युताय नमः, दूसरे घूंट में ओम अनंताय नमः और तीसरा घूंट ओम गोविंदाय नमः कहते हुए, मन के अंदर कहते हुए आप पानी पीजिए। और नहीं तो कोई बात नहीं, आप आधा कप पानी पीजिए और वापस उस जगह आइए जहां आपको बैठना है। अच्छा होगा कि आपका पलंग दीवार के पास रहे, अगर आप उसमें बैठना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप कहीं और भी बैठना चाहते हैं तो भी ठीक है। अपने कमरे में आप अपने खाट के ऊपर आपका जो भी गद्दा है आपको वो ठीक लगता है तो आप उसी में बैठिए, नहीं तो कोई लकड़ी का पटिया पीटा लेकर उसके ऊपर कोई छोटा सा गद्दा डालकर उसमें बैठिए। और अगर आप दीवार से सटकर बैठते हैं तो भी अच्छी बात है। आप एक शॉल या फिर एक पतली सी चद्दर अपने पास रखिए। एक छोटा कपड़ा भी, एक छोटा सा टॉवल भी अपने पास रखिए और आंखें बंद कीजिए। इसके पश्चात आंखें बंद करने के समय आपके हाथों में चिन्ह मुद्रा रहना चाहिए। ये चिन्ह मुद्रा है। आप चिन्ह मुद्रा रखिए और बैठिए। आलती पालती मारकर बैठ सकते हैं अगर आपसे होता है तो, नहीं तो साधारणतया ही बैठ सकते हैं। उसके पश्चात इसे सुखासन भी कहते हैं। सुखासन में बैठकर आप चिन्ह मुद्रा रखकर आंखें बंद कर कर बैठिए। थोड़ी देर तक आप अपने आप में लीन हो जाइए, उसी में बैठे रहिए। एक बात याद रखिए, आप बैठते हैं तो आपका पीठ बिल्कुल सीधा होना चाहिए, पूरे कंफर्ट से बैठना चाहिए, आरामदायक, सुखद आप वैसे बैठेंगे ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। अगर आपके कमरे में पंखा चल रहा है, चलने दीजिए। अगर आपके कमरे में अंधेरा है, रहने दीजिए। अगर आपके कमरे में कोई एसी चल रहा है, चलने दीजिए, क्योंकि अगर आपके बगल में कोई सो रहा है तो उसे कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। आप अपना काम अपने रूप से करते जाइए। चिन्ह मुद्रा में आप थोड़ा देर बैठिए। उसके पश्चात धीरे धीरे आप ध्यान मुद्रा में लगाइए। ध्यान मुद्रा, जैसे बाबा जी बैठे हैं, ये ध्यान मुद्रा। ध्यान मुद्रा में आने के पश्चात आप थोड़ा देर तक उसी में रहिए। उसके पश्चात आप शांभवी मुद्रा, शांभवी मुद्रा ऐसा है, हम आपको दिखा रहे हैं। आंखें बंद होने के बाद उसी स्थिति में अपने आप को रखिए और उसका आनंद लीजिए। शांभवी मुद्रा में एक बात का ध्यान रहे कि आपकी आँखों की पुतलियाँ, आँखों के अंदर की जो पुतलियाँ हैं, वो माथे के बीचों बीच तीसरी आंख जिसे कहा जाता है, इसे देखना है या फिर इसके ऊपर की ओर देखना है। केवल पुतलियाँ ही ऊपर जाएंगी। और इसके पश्चात आपका जो ठोड़ी है, ये भाग, ये आपके समतल रहना चाहिए आपके धरती से, और आपका सिर ऊपर की ओर नहीं उठना है। लेकिन ये मुद्रा के समय कभी-कभी हल्का सा ऊपर उठ जाता है, टोड़ी थोड़ी सी ऊपर उठ जाती है, तो कोई बात नहीं, आप उसके ऊपर ध्यान मत दीजिए। ये मत कहिए कि अरे हमारा सिर ऊपर उठ गया था या हमारी टोड़ी ऊपर हो गई थी थोड़ी सी तो कुछ गलत होगा। नहीं, कोई गलत नहीं है। आप ध्यानपूर्वक बस इसमें ध्यान लगाइए कि आपकी शांभवी मुद्रा है। उसके पश्चात आप जब शांभवी मुद्रा करते हैं तो आप ये बहुत देर तक नहीं कर सकते। कोई भी मुद्रा पंद्रह से बीस मिनट काफ़ी है। बीस मिनट तक तो बहुत ही काफ़ी है। मुद्रा को बीस मिनट तक करना अच्छा है, लेकिन जहाँ तक शांभवी मुद्रा का सवाल है, इसे बीस मिनट तक करना आसान नहीं होगा। हालांकि ये बहुत सिंपल है, लेकिन फिर भी शुरू शुरू में जब आप करने जाएंगे इसे तो पंद्रह से बीस मिनट तक का समय मत लीजिएगा। आपसे जितना होता है बस आप उतना ही देर रहिए और उसके पश्चात धीरे धीरे आँखों को बंद करते हुए अपने आप को पूरी तरह से आनंदित कीजिए। शांभवी मुद्रा ज़्यादा देर तक करने से कभी-कभी इस जगह पर या सर पर दर्द होने लगता है, इसीलिए जितना हो सके आप कम समय तक ही कीजिए पहले शुरुआत में। अब जब आप शांभवी मुद्रा में रहते हैं तो बहुत ही आनंद मिलता है। बाबा जी ने हम लोगों को बताया है कि शांभवी मुद्रा दो तरह से है, एक बहिरंग शांभवी मुद्रा और एक अंतरंग शांभवी मुद्रा। बाबा जी बहिरंग शांभवी मुद्रा में हैं और अंतरंग शांभवी मुद्रा भी और कुछ नहीं, जब आप आंखों को बंद करते हैं तो बंद करने के पश्चात भी आपको ये महसूस होना चाहिए कि आपकी आंखों की पुतलियां वहीं हैं, अर्थात ऊपर की ओर ही है, आप शांभवी मुद्रा में ही हैं, ऐसा आपको महसूस होना चाहिए। एक बात याद रखिए, आप शांभवी मुद्रा में रहने के समय आपको बहुत ही आनंद आएगा। जब आप आंखें बंद कर लेते हैं तो आपको ऐसा महसूस होगा जैसे बाबा जी की कृपा, दैविक कृपा विशाल रूप से आपके ऊपर बरस रही है। आपको बहुत ही एनर्जी महसूस होगी, आपके शरीर में बहुत ही ऊर्जा सा महसूस प्राप्त होगा आपको। और इस मुद्रा के पश्चात जब आप आंखें बंद कर लेंगे, थोड़ी देर तक आप उसको आनंद लेंगे, तब उसके पश्चात आपको ऐसा महसूस होगा जैसे कई प्रश्न जो आपके मन में उठते हैं, आपके मानसिक तौर पर जितने प्रश्न बैठे हुए हैं, जिसका उत्तर आपको नहीं मिल रहा है, वो पूरी पूरी तरह से साफ हो गया है। बहुत सी क्लैरिटी आपको उसमें मिलेगी। ऐसा महसूस होगा जैसे बाबा जी का आशीर्वाद आपके ऊपर बरस रहा है। आपके सारे प्रश्न के उत्तर आपको मिल गए हैं, सारे प्रश्न आपके दिमाग से निकल गया है और आप अपने आप को बहुत ही हल्का महसूस करने लगेंगे। उसके पश्चात है शुद्धि मुद्रा। शुद्धि मुद्रा, ये तीन उंगलियां अंदर की ओर, आपका अंगूठा उसे बांधे हुए, और ये आपका एक उंगली तर्जनी जो है वो आपकी खड़ी है। ये है शुद्धि मुद्रा। शुद्धि मुद्रा के लिए आपको चिन्ह मुद्रा आप जैसे रखे रहते हैं, आपके जांघ के ऊपर, आपके आपके घुटने के पास जैसे आप चिन्ह मुद्रा रखे रहते हैं, वैसे ही इस शुद्धि मुद्रा को आप रख कर नहीं बैठ सकते, क्योंकि अगर आप इसे रखेंगे तो आप झुक जाएंगे। और जैसा हमने कहा था आपको कि ये केवल आपका जो पीछे का पीठ है वो पूरी तरह से सीधा होना चाहिए, स्ट्रेट। तो आपका जो ये मुद्रा है ये आप अपने शरीर से लगाते हुए अपने हाथ को ऐसा रखेंगे, ये करीब करीब आपके कंधे से मिलता हुआ रहेगा, अर्थात आपके कंधे की सीध में रहेगा। अब आप इसके लिए भी प्रश्न मत करिए कि अरे मेरी उंगली सीधी नहीं है या फिर मैं मेरे कंधे के समान नहीं दिख रहा है, कोई ज़रूरत नहीं है। इसको भी आप बहुत सोचने की आवश्यकता नहीं है आपको। बस आप ये मुद्रा कीजिए और अपने आप को उस मुद्रा में ध्यान दीजिए। बस इस मुद्रा से जैसे आपके शरीर में या आपके मन में अवांछनीय, मतलब अनवांटेड जिसे कहा जाता है, बिना मतलब की जो हमारे दिमाग में जो भरी रहती हैं चीज़ें, वो पूरी तरह से साफ हो जाएगी। अब बिना मतलब की चीज़ों से तात्पर्य है जैसे दिखावा, एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये दिखावा है। दिखावा क्या है? हमारी degree, qualification, name, fame, power, name power, ये सब जो हम लोग अपने शरीर में ढके हुए हैं, ये पूरी तरह से साफ हो जाएगा। कोई ज़रूरत नहीं है इस चीज़ों की, और आप पूरी तरह से अपने आप को हल्का महसूस करने लगेंगे। इसके पश्चात है अपान मुद्रा। ये अपान मुद्रा इसे अपान मुद्रा कहते हैं। ये भी बाबा जी की मुद्रा है। और इस ऐसे ही इसी स्थिति में और कुछ पंद्रह बीस मिनट रहिए और धीरे धीरे अपनी आंखें तो बंद रहेगी ही, धीरे धीरे मुद्रा को हटाइए और अपने आप को आप महसूस करेंगे कि आप बहुत हल्के हो गए हैं। हल्के से तात्पर्य है आपके शरीर से जो अनवांटेड चीज़ें हैं या बिना मतलब की जो भी चीज़ें हैं वो हट गई हैं और आप मानसिक रूप से या मन के अंदर, शरीर के अंदर अपने आप को हल्का महसूस करते हुए ऐसा प्रतीत होगा जैसे उसके अंदर कुछ नहीं है, सब खाली हो गया है। अब हम आपको एक बात बता रहे हैं कि जैसे कोई भी बर्तन खाली रहता है तब आप उसमें कोई भी चीज़ भर सकते हैं, भरे हुए बर्तन में आप कुछ नहीं भर सकते। जैसे आपके मन के अंदर कचरों के तौर पर दुनिया भर की बिना मतलब की चीज़ें जब भरी होती है तब बाबा जी का संदेश या बाबा जी के कहने का कोई भी वाणी आप तक नहीं पहुंचेगा। तो इस बर्तन में जो खाली है, अब आपका शरीर भी उसी तरह है और उस शरीर के अंदर, उस मन के अंदर आप में ज्ञान की वर्षा होने लगती है और ये वर्षा यही है जो बाबा जी की वाणी है या बाबा जी का संदेश है। धीरे धीरे आप इसे समझने लगेंगे। हो सकता है कि पहले आपको यह समझ में ना आए, पर धीरे धीरे आप इसे पूरी तरह से समझेंगे। इसके पश्चात आप इसी स्थिति में जब बैठे रहते हैं तो थोड़ा सा प्राणायाम कर सकते हैं। प्राणायाम कपालभाति, उसके पश्चात नाड़ी शुद्धि कीजिए और जब ये भी हो जाए तो बस बहुत ज़्यादा करने की कोई चीज़ की आवश्यकता नहीं है, बस काफ़ी है। आप चिन्ह मुद्रा कर रहे हैं और उसके पश्चात आप ध्यान मुद्रा कर रहे हैं, फिर शुद्धि मुद्रा कर रहे हैं। उसके पहले आपने शांभवी मुद्रा किया, शुद्धि मुद्रा किया और फिर अपान मुद्रा किया, बस काफ़ी है। ये सब बाबा जी की मुद्राएं हैं। और इसके पश्चात आप धीरे से, ज़रूरी है कि आपके शरीर को थोड़ा सा आराम मिले, तो आप धीरे धीरे मकरासन की ओर चले जाएं। आप मकरासन में या शवासन में अपने आप को थोड़ी देर रखिए, जिससे आपको पूरी तरह से आराम मिलेगा। एक बात याद रखिएगा कि आपको ये सब करने के लिए एक से डेढ़ घंटा लगेगा।
ये आपको बहुत ही एनर्जी देगा, इसलिए आप इसे कर कर देखिए। बाबा जी से कनेक्ट होने के लिए आप इसे करिए, आप ज़रूर बाबा जी से कनेक्ट होंगे। ओम सद्गुरु बाबा जी नमः।